धरमशाला विधानसबा पर खालिस्तानियों के जंडे लगाने की घटना बेहर शरम नाक है। जिस सरकार के रहते सुरक्षा में इतनी लापरवाही हुई हो कि विधानसबा जैसे अती सुरक्षित चेत्र में भी खालिस्तान के जंडे लगा दिये जाएं। उस सरकार को ततकाल इस्तीफा दे दिना चाहिए। या बात आम आदनी पार्टी के प्रदेश प्रवक्ता और पूर्वडी जीपी आईडी भंडारी और गौर्व शर्मा ने मीडिया से रूबरू होते हुई कही। जो प्रदेश सरकार की सुरक्षा वर्वस्ता को कट घरे में खड़ा करती है। और स्टेट गर्वर्मेंट की जिम्मेदारी होती है कि स्टेट की भादना कम न हो जाए। तो वो दो वज़ा से ही होता है, एक हमारी जो स्थापनाएं हैं, बिल्डिंग्स हैं या इस तरह की इंस्टॉलेशन्स हैं या फिर महतुपूर्ण ब्यक्ति हैं। इनके बारे में स्टेट का पूरा इंतजाम स्टेट गर्वर्मेंट को करना पड़ता है। और ये बिधान सबा है, जो लोगों की भादनाओं को रिप्रेजेंट करती है। तो मैं समझता हूँ, ये जो धर्मशाला में हुआ है बहुत ही दुखदाई है और बहुत ही खेदपूर्ण है। स्टेट गर्वर्मेंट को इसका संग्यान लेना चाहिए था और पहले से यहां पूरी स्क्राइट का इंतजाम होना चाहिए था। और इस तरह की स्टेटमेंट जैसे मेरे को बताया गया कि रात को हुआ या दिन को हुआ ये बहुत ही आधेंक इसको सीरियसली नहीं लिया जा रहा है। ये मामला बहुत सीरियस है चाहिए किसी सराथी तत्तों ने किया है या खालिस्तान समर्थक या उनका जो सिंपथाइजर है उसने किया है। आम आदमी पार्टी ये कहती है कि इस तरह की जो घटनाएं हैं इनकी पुनरवती नहीं होनी चाहिए। और जो आम ब्यक्ती है आम आदमी है जो स्टेट का जो हम हिमाचली हैं रास्टर भक्त लोग हैं और हमारी इसके बारे में सुरक्षा के बारे में जो भी बाते हैं उसमें बहुत हम संबेद अन्सील हैं और इन मामलों को सीरिसरी लेके इन लोगों को फटा फट सामने लाके प्रोस्क्यूट करके सजाएं देनी चाहिए जिससे कि आम आदमी में अज्सुरक्षा की भावना ना हो ब्यूरे रिपोर्ट सिटी चैनल शिम्ला